राजधानी शिमला के उपनगर संजौली में मस्जिद के अवैध निर्माण को लेकर आज एक बार फिर बड़ी संख्या में विभिन्न हिंदू संगठनों के नेतृत्व में स्थानीय लोग प्रदर्शन में शामिल हुए। वहीं इस पूरे मामले में नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा है कि हिमाचल एक शांतिप्रिय प्रदेश है और ये जो परिस्थिति शिमला में बनी है, उसमें सरकार की तरफ से की जाने वाली कार्रवाई में देरी की गई है। जयराम ठाकुर ने कहा कि जो हिंदू संगठन प्रदर्शन कर रहे हैं, उनकी भावनाओं का सम्मान होना चाहिए।
हिमाचल प्रदेश एक शांति प्रिय प्रदेश है और कभी भी यहाँ कम्युनिटी कन्फ्लिक्ट देखने को बहुत ज़्यादा आज तक मिले नहीं है। लेकिन एक परिस्थिति इस प्रकार की जो बनी है, जिस पर सरकार को संज्ञान लेने के साथ साथ में उसमें आवश्यक कार्रवाई करनी चाहिए थी, उसमें विलंब होते देख करके लोगों में गुस्सा है। और मैं इस बात को मैं देख रहा हूँ कि जो हिंदू संगठन है और यहाँ के स्थानीय लोग हैं, उनकी जन भावनाओं का सम्मान होना चाहिए। और साथ ही हम अपील किए हैं, पिछले कल भी किए हैं, आज भी हम कर रहे हैं कि हम शांतिप्रिय ढंग से अपनी बात को रखें।